Hello friends, मैं Gayatri how to make में आपका स्वागत करती हूँ और आज आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ ये टेस्टी रेसिपी। ये है फ़िश फ्राई, जिसे मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से फ्राई किया है और इसमें जो इंग्रेडिएंट लिए हैं मैंने वो हमारे घर में ही अवेलेबल रहते हैं, हमें बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। इसे फ्राई करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि आप वीडियो को फुल वॉच करिएगा और मेरे second channel H T M fashion and art by Gayatri उसे भी ज़रूर वॉच करिए और अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा चैनल को। फ़िश फ्राई बनाने के लिए मैंने यहाँ कौन कौन से इंग्रेडिएंट लिए हैं चलिए देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने 300 ग्राम फ़िश लिए जिसे धो के साफ़ करके रख रखा है। दो नींबू लेना है, एक अंडा लिया है, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक लेना है, हाफ कप सूजी ली है, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर लिया है, चार पाँच मैंने लहसुन की कली ली है, आधा इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर लिया है और तेल लेना है फ्राई करने के लिए। सबसे पहले हम फ़िश में नींबू का रस डालेंगे। यहाँ पर मैंने एक नींबू का रस लिया है, आप चाहो तो आधा भी ले सकते हो। इन सभी को अच्छे से मिक्स करके इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं नमक डालूँगी और चुटकी भर हल्दी पाउडर डाल के सभी को अच्छे से मिक्स करके 10 या 15 मिनट के लिए रख देंगे। अब हम एक बाउल लेंगे, इसमें हम अंडा फोड़ के डालेंगे। अंडे को मिक्स करना है अच्छे से और इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालूँगी, वन टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर, चुटकी भर हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर और जो मैंने अदरक लहसुन लिया था उसका मैंने पेस्ट तैयार कर लिया था उसे भी डाल दूँगी मैं इसमें और सभी को अच्छे से मिक्स करना है। अब इसमें हम नींबू का रस डालेंगे। यहाँ पर जो मैंने एक नींबू रखा था उसमें से हाफ नींबू का रस इसमें डाल रही हूँ। अच्छे से मिक्स करना है इसको और ये मसाला तैयार हो चुका है। इसे हम एक साइड रख देते हैं और फ़िश को देख लेते हैं। यहाँ देख रहे हैं आप, फ़िश ने भी पानी छोड़ दिया है। नींबू और जो नमक डाला था उससे पानी छूटा है इसमें और ये पीस भी अच्छे हो चुके हैं तो पानी को निकाल देंगे हम अलग। और अब इस फ़िश को हम मसाले से कवर करेंगे। यहाँ पर मैंने मसाला, फ़िश और सूजी दोनों रख रखी है। सूजी में मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालूंगी थोड़ा सा और इस तरह से इसे मसाले में कवर करके और फिर सूजी से इसे कवर करेंगे हम इस तरह से। चारों तरफ सूजी लगने चाहिए और इसी तरह से मैं सभी पीसों को कर लूँगी। पहले मसाले में डिप करूँगी, अंडे वाले मसाले में, और फिर सूजी लगाऊंगी इसके ऊपर चारों तरफ। आप चाहो तो ब्रेड क्रम्स भी लगा सकते हो। यहाँ पर मैं सभी पीसों को इस तरह से मसाले में और सूजी में कवर करके 10 से 15 मिनट के लिए फिर से रख दूंगी ताकि जो नमी है वो सूजी सोख ले अच्छे से और पीस अच्छे से ड्राई हो जाए। यहाँ आप देख रहे हैं इन्हें मैं 10-15 मिनट के लिए रख दिया था और ये बहुत अच्छे से सूख गए हैं, थोड़े ड्राई हो गए, सूजी ने नमी सोख ली है। तो अब इन्हें हम फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए मैं गैस पे कढ़ाई चढ़ा देती हूँ और उसमें तेल डाल दिया है मैंने। तेल आपको बताया बहुत ही कम लिया है फ्राई करने के लिए। तेल को चेक कर लिया है मैंने, ये तेल गर्म हो चुका है। मैंने सूजी का थोड़ा सा टुकड़ा डाल के देखा और अब मैं फ़िश डालती हूँ इसमें। और फ्लेम को मीडियम रखना है आपको, ना तो हाई करना है ना लो करना है। मीडियम फ्लेम पे इन्हें आपको गोल्डन फ्राई करना है।
इस तरह से मैंने सारे पीस डाल दिए इसमें। और जब एक साइड से गोल्डन फ्राई हो जाएगा लाइट, उसके बाद हम इसे पलटेंगे। इस तरह से चेक कर लीजिए आप, अभी ये नहीं फ्राई हुए हैं अच्छे से। अभी मैं पलट देती हूँ, कम से कम दो मिनट तो लगते ही लगते हैं इन्हें फ्राई होने में एक साइड से। ये देखिए, इसी तरह से मैंने सभी पीसों को पलट दिए हैं। अब इसे दूसरे साइड से ही मैं लाइट गोल्डन फ्राई हो जाने देती हूँ, फिर पलटेंगे हम। यहाँ पर इन्हें मैं पलट देती हूँ, दो या तीन मिनट हो चुके हैं इन्हें दूसरे साइड से पकते हुए भी। ये दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो चुके हैं तो मैं इन्हें निकाल लेती हूँ। और ये बहुत ही क्रिस्पी तलने में आए हैं, क्योंकि सूजी अगर फ्राई होती है तो बहुत ही क्रिस्पी तलने में आती है। ये अंदर से एकदम सॉफ्ट है और ऊपर से एकदम क्रिस्पी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और यहाँ पर ये फ़िश फ्राई बनके तैयार हो चुकी है। और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट करना नहीं भूलिएगा। पहली बार मेरे चैनल पर आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलती हूँ अगली रेसिपी के साथ में। Thank you, bye.